हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, ऐसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि बरौनी से दो नई ट्रेनों की घोषणा हुई है। दोस्तों, यह घोषणा की गई है यह सोनपुर मंडल के रेल प्रबंधक के द्वारा की गई है। दोस्तों, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी जानकारी दी है और दोस्तों इसी के साथ साथ उन्होंने बताया कि रेलवे कोरोना के बाद क्या सब करेगा, उनके सोनपुर मंडल में क्या सब काम किए जा रहे हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में दो नई ट्रेनों के बारे में बात करने वाला हूँ कि ये कौन कौन सी ट्रेनें होंगी, किस टाइप की ट्रेनें होंगी, कहाँ से कहाँ तक के लिए चलेगी। दोस्तों, सारी बातें होंगी इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह, यदि अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि और कौन कौन से रूटों पर नई ट्रेनों को चलना चाहिए। और कोई भी सुझाव शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पर जा सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों, अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अनिल कुमार गुप्ता जो कि सोनपुर रेल मंडल के प्रमुख हैं, उन्होंने बताया कि सोनपुर मंडल ने रेलवे से टोटल 16 नई यात्री ट्रेनों की रेक्स की मांग की है, जो कि अलग अलग रूटों पर चलाए जाएंगे और इसी के साथ साथ जिन ट्रेनों के रेक्स पुराने हो चुके हैं उन्हें भी बदला जाएगा। दोस्तों, उन्होंने बताया कि ये मांगें निश्चित रूप से पूरी होंगी और 16 नए यात्री ट्रेनों के रेक्स सोनपुर मंडल को मिल जाएंगे। और दोस्तों, साथ ही साथ उन्होंने बताया कि दो नई ई एम यू टाइप की ट्रेनें चलाई जाएंगी। दोस्तों, पहली ट्रेन जो होगी वह बरौनी से चलेगी मुंगेर के बीच। दोस्तों, यदि हम बात करें तो बरौनी से मुंगेर के लिए कोई भी ट्रेन नहीं है, कोई भी डायरेक्ट ट्रेन, चाहे वो एक्सप्रेस हो या फिर डेमो टाइप की ट्रेन हो, बरौनी से मुंगेर के लिए नहीं चलती है। दोस्तों, उन्होंने बताया कि बरौनी से मुंगेर के लिए एक ट्रेन की डिमांड बहुत लंबे समय से की जा रही थी, जिसे अब रेलवे निश्चित रूप से पूरा करेगा। और दोस्तों, इस रूट के इसके रूट के बारे में उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है, जिसके मुताबिक ये ट्रेन बरौनी से खुलने के बाद बेगूसराय, साहेबपुर कमाल होते हुए मुंगेर तक जाएगी। दोस्तों, ये पहली ट्रेन थी जिसकी घोषणा उन्होंने की और इसी के साथ साथ उन्होंने बताया कि बरौनी से एक पटना के लिए भी एक ईएमयू ट्रेन चलाई जाएगी। हालांकि दोस्तों, अभी बरौनी से पटना के लिए कई सारी एक्सप्रेस और ईएमयू टाइप की ट्रेनें चलती हैं, फिर उन्होंने फिर भी उन्होंने कहा कि एक और ट्रेन चलाई जाएगी। दोस्तों, इस ट्रेन का रूट वाया शाहपुर पटौरी होगा, यानी कि यह ट्रेन बरौनी से खुलने के बाद वाया शाहपुर पटौरी होते हुए पटना तक जाएगी। तो दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको दोनों ट्रेन के बारे में इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।